नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। जब जल संधियों पर नियंत्रित होता है तो क्या होता है, और उन जल संधियों पर नियंत्रण किया जाता है जो व्यापारिक दृष्टि से महत्वपूर्ण होती हैं, तब क्या होता है। अमेरिका और ईरान का तनाव बढ़ते बढ़ते इस कदर चला गया है कि जल संधियाँ नियंत्रित की जा रही हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं एडिटर इन चीफ प्रबीर। तो प्रबीर, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज जो व्यापारिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, वहां पर यूएस और UK संरक्षण दे रहे हैं मर्चेंट वेसल्स को। इसकी पृष्ठभूमि क्या रही कि वो जाकर के ईरान के टेरिटोरियल वाटर में ऐसी स्थिति कर रहे हैं?
देखिए, इस पे तो बहुत सारे सवाल जुड़ जाता है कि क्या संधि हुई हुई है इस पे दुनिया में है, ख़ास तौर से इस तरह की स्ट्रेट्स जहाँ पर है जो बहुत नैरो समुद्र समुंदर है और पास के जो देश है उनकी टेरिटोरियल वाटर से ऐसे पानी जाता है, तो उसमें किसकी क्या नियंत्रण होनी चाहिए। तो वो अगर आप देखें तो straits of Gibraltar, straits of Hormuz, इन सब जगहों पर ये सवाल ज़रूर आता है किसका क्या नियंत्रण होना चाहिए। पर अब जब अपने युद्ध जहाज को लेके किसी और देश के बगल में जाते हैं, उसके पास जाते हैं और जो कि उनकी टेरिटोरियल वाटर्स है, तो उसमें क्या किसकी क्या अख्तियार है, ये सवाल ज़रूर आता है। पर मेरे ख्याल से इस वक्त सबसे महत्वपूर्ण सवाल जो है कि वहाँ पर अगर जंग होता है वाकई, तो हमारे पर क्या असर पड़ेगा, सिर्फ भारतवर्ष पर नहीं बल्कि पूरे South Asia, South East Asia, East Asia, इन सब मुल्कों पर क्या असर पड़ेगा। क्योंकि स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज आपने जो बताया दुनिया के एक बहुत बड़ा ऑयल चोक पॉइंट है और करीब 30 से 35% तेल जो दुनिया में जाता है इस इन स्ट्रेट से, स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज से गुजरता है। तो इसीलिए इस खाड़ी में अगर कोई जंग होता है तो दुनिया के लिए ये बहुत बड़ा क्षतिदायक हो सकता है और ख़ास तौर से साउथ साउथ ईस्ट एशिया इनकी इकॉनमी पे एक बहुत बड़ा बुरा प्रभाव पड़ने वाला है। तो इसकी इस इसकी नौबत क्यों आई, ये सवाल है।
तो ये स्ट्रेट ऑफ होर्मुज की जो भौगोलिक स्थिति है और इसके साथ स्ट्रेट of gibraltar वाली बात भी जुड़ती है और जहाज़ों का आना जाना, व्यापारिक जहाज़ों का, इसको थोड़ा स्पष्ट करेंगे आप?
देखिए, इसका इस तनाव, इस खास तौर से इस दौर का तनाव तो शुरू हुआ है। दो जहाज जो कब्जे में लिया, एक यूनाइटेड किंगडम ने लिया इंग्लैंड ने लिया, एक ईरान ने लिया। पहले यूनाइटेड किंगडम ने स्ट्रेट्स ऑफ जिब्राल्टर में Grace 1 जो दो मिलियन बैरल्स तेल लेके जा रहे थे उसको अब से आपने कब्जे में ले लिया, ये कह के कि सीरिया में यूरोपियन यूनियन की सैंक्शंस है और इसीलिए हमने इस जहाज़ को कब्जे में कर लिया है क्योंकि इस सैंक्शंस को उल्लंघन कर रहा कर रहा था। सवाल है कि यूरोपियन यूनियन के सैंक्शंस सीरिया पे तेल भेजने के लिए नहीं था, तेल लाने के लिए था। तो और दूसरी बात यह है कि ईरान यूरोपियन यूनियन में है नहीं, तो ऐसे सैंक्शंस क्या दूसरे देशों पर लागू हो सकता? तीसरी बात जो आप उठा रहे हैं कि जो जिब्राल्टर के स्ट्रेट्स है वो सिर्फ सात किलोमीटर उसका, सात नॉटिकल माइल्स उसका व्यवधान है, उस पर टेरिटोरियल वाटर्स तीन मुल्कों का है, मोरक्को का है, स्पेन का है और जिब्राल्टर का भी है। तो इसीलिए किसी एक देश का ये बनता है क्या कि अपने नियम उस स्टेट्स पे वो लागू करे, ये बहुत बड़ा सवाल है। मेरे ख्याल से इंग्लैंड ये यूरोपियन यूनियन के लिए नहीं पर अमेरिका के लिए कर रहा था, क्योंकि अमेरिका ईरान के तेल बाहर भेजने के ऊपर सैंक्शंस लगाए हुआ है। तो ये यूरोपियन यूनियन के नाम इस्तेमाल ज़रूर कर रहा है, किया तो अमेरिका के लिए, और ये अभी मोर और लेस सभी जो कमेंटेटर्स दुनिया में है इसको मान रहे हैं। सवाल यह है कि दूसरे जो जहाज़ है उसको ईरान ने अपने कब्जे में कर लिया, इंग्लैंड का फ्लैग उस पर था, हालांकि वो स्वीडिश ओनरशिप में है पर इंग्लैंड का फ्लैग उस पर था, उन्होंने कब्जे में किया है। और ये कह के कि वहाँ पर मैरीटाइम कानून जो था है जो था वो उल्लंघन कर रहा था। एक जहाँ जो मछुआरों के एक छोटी सी बोट था उससे जाके टकराया और टकरा के भाग जाने की कोशिश कर रहा था, तब ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड जो है उस जहाज़ को कब्जे के करके बंदर अब्बास पे ले गए। तो ये बात ज़रूर है कि अगर मैरीटाइम लॉ का उल्लंघन ये जहाज़ कर रहा था तो ईरान का अधिकार बनता है उसको कब्जे में लेना। पर सवाल है कि क्या ये सचमुच टक्कर मारा था या ये एक बहाना था क्योंकि इन्होंने Grace 1 को कब्जे में कर लिया तो रिटेलिएशन में बद, उसका बदला के लिए उन्होंने एक जहाज़ कब्जा कर लिया, ये बाद में ही बद, हम हमको पता चलेगा। पर इस पर कोई दो राय नहीं है कि इंग्लैंड के straight of gibraltar में कानून इस तरह चलाने का अख्तियार शायद नहीं है और कानूनन जो है उन्होंने गैर कानूनी काम किया। पर ईरान अगर जो कह रहा है वो सही है तो ईरान के पास अख्तियार बनता है कि ऐसे जहाज़ को कब्जा करना।
तो टेरिटोरियल वाटर के संबंध में जो UNCLOS है, जो यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन लॉ सी है, ये क्या कहता है ईरान और सारी चीज़ों को लेकर के?
देखिए, UNCLOS सिर्फ खाड़ियों के लिए के लिए ही, पर दुनिया की हर आ, समुंदर के हर चीज़ पे उसका उसके ऊपर उसका क्लॉजेस है।
तो खाड़ी जो स्ट्रेट्स है उसको लेके जो क्लॉजेस है वो बहुत साफ है कि दो चीज़ इस पे है। एक है कि टेरिटोरियल वाटर्स के अंदर से भी जहाज़ अगर ऐसे समुंदरों को कनेक्ट करता है कि और कोई रास्ता नहीं है, तो एक राइट ऑफ पैसेज जिसे कह सकते हैं उनको देना उनको बनता है और उसमें अपने देश के कानून वो लागू नहीं कर सकते। ये ज़रूर है उसकी मैरीटाइम लॉज उसको मानना पड़ेगा उन जहाज़ों को। एक तो ये है, और उसमें ए, कुछ क्या कह सकते हैं, कुछ डिस्टेंसेस है। अगर आप स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज को देखेंगे, जो लेन्स है कैसे वो लगाई गई है, ये UNCLOS के मुताबिक देशों ने बैठ के इस तरह का लेन्स इस जगहों पे बनाया है, क्योंकि वहाँ पर स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज में ये 21 नॉटिकल माइल्स का व्यवधान है दो ओमान के तट और ईरान के तट से, और 12 नॉटिकल माइल्स होता है टेरिटोरियल वाटर्स। तो इसका मतलब स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज में कोई इंटरनेशनल वाटर्स है नहीं। तो बीच में जो रास्ता रखी गई है वहाँ पर जहाज़ों के आने जाने पर, उसमें अगर आप देखें तो दो नॉटिकल माइल्स का एक कॉरिडोर है जिसे जहाज़ जा सकते हैं, और आने के लिए पर्शियन गल्फ से वापस आने के लिए दो नॉटिकल माइल्स की लेन है आने के लिए। बीच में दो नॉटिकल माइल्स का फासला रखा गया है ताकि जहाज़ आपस में टकराए ना। तो ये जो चीज़ें हैं इस पे एक बात ज़रूर है कि कौन से जहाज़ इसमें से आ जा सकते हैं। कोई भी जहाज़ उसमें उसका अधिकार है यहाँ से जाना या आना, अगर वो उसका कोई सामरिक उद्देश्य ना हो। तो इसका मतलब है कि वॉरशिप्स भी यहाँ से गुजर सकते हैं, बशर्ते इनको ईरान पे ओमान पे अटैक ना करने की कोई इरादा हो, ये तो वो स्पाइंग ना कर रहे हो, ये तो कोई कम्युनिकेशंस पे बाधा नहीं पहुँचा रहे हो, तब ईरान पर उस पर कोई अख्तियार, उस पर कोई आपत्ति नहीं हो सकती है। पर अगर ये तीन चीज़ कर रहे हैं, उसमें से एक भी चीज़ कर रहे हैं, तो ईरान उसको कह सकता है आपको हम आने जाने नहीं देंगे। तो अमेरिका और इंग्लैंड जब कह रहा है कि हम इनको नियंत्रण करेंगे, इस स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज का हम नियंत्रण करेंगे, व्यापारी जहाज़ों को हम प्रोटेक्शन देंगे, तब ये कह रहे हैं कि ईरान से हम इस राइट को हटा लेंगे और इसका नियंत्रण का अधिकार सिर्फ हमारे पास होगा, ईरान के पास नहीं होगा। तो ये UNCLOS के मुताबिक ये गैर कानूनी है और ईरान को, ईरान इस चीज़ को मानेगा नहीं। तो ये युद्ध का एक शुरुआत का संभावना इससे हो रहा है। अभी भी ये शुरू नहीं हुआ। इंग्लैंड ने कहा है कि हम जहाज़ भेज रहे हैं, पर्शियन गल्फ में अमेरिका ने अपने जहाज़ तैनात किया हुआ है, पर अभी भी स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज पे कब्जा करने की बात सिर्फ बात तक है, अभी अभी तक ये लागू नहीं किया है। लागू करेगा, कब करेगा, उससे क्या युद्ध होगा, ये सवाल ज़रूर अब दुनिया के सामने है।
UNCLOS जैसे एग्रीमेंट में ये यूनाइटेड स्टेट्स जैसा देश भी शामिल होगा, तो क्या आपको लगता है कि वो मानेगा इन सारी चीज़ों को?
देखिए, सवाल तो पहली बात है, UNCLOS भी ऐसी एक चुक्ति है जिस जिसको अमेरिका ने बैठ के पूरा नेगोशिएट किया, इसके बाद UNCLOS को दस्तखत नहीं किया। ईरान ने दस्तखत किया, रैटिफाई नहीं किया, और ये भी कहा है कि UNCLOS किसी जो देश माने नहीं है, जो दस्तखत नहीं किए, उस पर UNCLOS के मुताबिक हम राइट्स नहीं देंगे। पर सवाल तो ये है कि UNCLOS अभी भी सभी कम से कम लिप सर्विस, ज़ुबानी तौर से तो उसको मानते हैं, यही लॉ ऑफ द सीज है, और इसके मुताबिक ईरान के कुछ राइट्स इस इसकी इनमें है, और अमेरिका का उस तरह से जो कह रहा है वो अधिकार अमेरिका का वहाँ है नहीं। पर अमेरिका UNCLOS दस्तखत न करते हुए दूसरों को कहता है कि UNCLOS मानना चाहिए, और ख़ुद के लिए कहता है कि हमारी अधिकार है, जहाँ भी हम युद्ध जहाज भेजे वो भेजने का अधिकार हमारा है, और वो सिर्फ हमारा जो एक उनका एक क्या कहते फ्रीडम ऑफ नेविगेशन, उनको उन्होंने एक पॉलिसी बनाई हुई है, उसके तहत कहाँ वो जाएंगे वो सिर्फ वो निर्धारित करेंगे। ये तनाव दुनिया में, चाहे साउथ चाइना सी हो चाहे स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज हो, दोनों जगह पे ये बना हुआ है, और एक बहुत पुरानी ये बहस अमेरिका को लेके चल रहा है।
अमेरिका जैसा देश जेसीपीओ से निकल जाता है, पेरिस एग्रीमेंट से बाहर हो जाता है, तो अमेरिका चाहता क्या है? क्या ये मुद्दा केवल न्यूक्लियर मतलब क्या कहते हैं कैपेसिटी आप ना कीजिए केवल उससे जुड़ा हुआ है कि कुछ और भी है?
देखिए, ये तो दोनों दो अलग अलग चीज़ है। जेसीपीओ से तो उन्होंने इसीलिए निकला है कि अमेरिका चाहता है ईरान को घुटना टेकने के लिए बाध्य करे, तो ये ये इकोनॉमिक वॉर है जो सभी लोग मान रहे हैं। जो मैक्सिमम प्रेशर जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन कह रहा है ईरान के ऊपर, ये मैक्सिमम प्रेशर एक इकोनॉमिक वॉर है जिसमें इस वक्त हिंदुस्तान भी जैसे मुल्क भी करीब करीब घुटना टेक दिए है अमेरिका के सामने और ईरान से तेल खरीदना बंद कर दिए है। अब जो अमेरिका की दूसरी चीज़ पूछ रहे हैं कि पेरिस एग्रीमेंट जो क्लाइमेट चेंज के ऊपर ये ऊपर है, ऐसे बहुत सारे एग्रीमेंट है अमेरिका नेगोशिएट किए हैं, उस पर पूरा बैठ के ऐसे संधियों पे बातचीत किए हैं, लोगों को बोला कि ये होना चाहिए, अभी भी क्लाइमेट चेंज में क्या होना चाहिए नहीं, पेरिस एग्रीमेंट्स के निकल जाने के बाद भी अमेरिका बैठ के करती है और इसके बाद कह दिया कि हम इस पर दस्तखत नहीं करेंगे। ये तो अमेरिका का अमेरिका का अंतर्राष्ट्रीय रवैया ही रहा है कि हमारा कानून दुनिया पे लागू होना चाहिए और दुनिया के किसी भी ऐसे कानून हमारे ऊपर लागू नहीं होना चाहिए। इसको अमेरिकन एक्सेप्शनलिज्म कहते हैं, जो अमेरिका जो इस जिस तरह की नीति चला रहा है।
अंतिम सवाल आपसे ये, आप अपने लेख में उल्लेख करते हैं नेवल मिस एडवेंचर का अमेरिका की तरफ से, ये क्या है कि क्या हो वैसी स्थिति में क्या होगा कि क्या ईरान टक्कर दे पाएगा बहुत अच्छी तरीके से?
देखिए, इंग्लैंड अपने जहाज भेजने की तो भवकी है, उस पर कुछ दम है नहीं, क्योंकि एक ज़माने में ग्रेट ब्रिटेन कहते थे, ये सब था, अब वो ग्रेट भी नहीं रहा और यूनाइटेड तो है ही नहीं, क्योंकि अभी तो वो Brexit लेके उनमें झगड़ा चल रहा है। तो उनका ईरान से टक्कर लेना स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज में संभव नहीं है। पर अमेरिका की ज़रूर सामरिक शक्ति है, उसके हवाई जहाज़ है, जहाज़ भी है और जिसको कहते हैं एयरक्राफ्ट कैरियर वेसल्स भी वहाँ उनके उन्होंने तैनात कर रखा है। तो ये ज़रूर है अमेरिका ईरान को काफ़ी नुकसान पहुँचा सकता है और ईरान को सामरिक शक्ति को काफ़ी हद तक विध्वस्त कर सकता है। सवाल सिर्फ एक ही है कि वहाँ से हर रोज़ 440 जहाज़ जाते हैं स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज से। वहाँ जैसे कहते हैं कि VLCC बड़े बड़े जो तेल ले जाने के जहाज़ भी वहाँ से जाते हैं। ईरान के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज पे कब्ज़ा पूरी तरह से रखे, उनको वहाँ से जहाज़ आना जाना बंद करना सिर्फ उनका मकसद यही है। और क्या अमेरिका उनको बाध्य कर सकता है, उसको एकदम विध्वस्त करके ये कर सकता है कि कोई जहाज़ वहाँ से, सभी जहाज़ वहाँ से आसानी से चले जाएगा, ईरान कुछ नहीं कर पाएगा? मेरे ख्याल से ये संभव नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि वहाँ जंग अगर होता तो ईरान की सामरिक शक्ति, उन्होंने ड्रोन जो गिराया उससे साबित कर दिया है, उनकी मिसाइल की शक्ति है और उनकी जो छोटे छोटे पेट जो कहते हैं फास्ट बोट्स है वो वार करके जल्दी भाग भी सकते हैं। तो इसलिए स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज को पूरी तरह से कब्जा करना अमेरिका के लिए संभव है, ये मैं नहीं मानता हूँ। मैं समझ समझता हूँ कि हाँ, ईरान हो सकता है कि पूरी तरह से अपना कब्जा स्ट्रेट्स ऑफ होर्मुज में नहीं रख पाएगा, पर वहाँ पर वाणिज्य जो होता है, जो व्यापार होता है तेल का, उसको रोकना मेरे ख्याल से वो कर पाएगा और ये दुनिया के लिए बहुत बड़ा जोखिम है इस वक्त।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। दुनिया में नियम काम नहीं करते हैं, शक्तियाँ काम करती हैं, और जब शक्तियाँ काम करती हैं तो एक देश प्रभुत्व बचाने के लिए क्या कर सकता है वो आप आगे देखेंगे। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।